नमस्कार दोस्तों, india ab bolega न्यूज़ चैनल में आप सभी का स्वागत है। वाराणसी लखनऊ वाया सुल्तानपुर रेल खंड पर सिटी स्टेशन के समीप स्थित सीहीपुर रेलवे क्रॉसिंग के पास गुरुवार की सुबह ट्रेन से कटकर मृत युवा सराफा कारोबारी का शव मिलने से सनसनी फैल गई। स्वजन का कहना है कि सूदखोरों से आजीज आकर उसने मौत को गले लगा लिया। उनका कहना है कि उसकी जेब से सुसाइड नोट मिला है, जबकि राजकीय रेलवे पुलिस इससे इनकार कर रही है। रेलवे लाइन के पास युवक का शव देखकर गेटमैन ने स्टेशन मास्टर को सूचना दी। पता चलने पर मौके पर पहुंची जीआरपी को क्रॉसिंग के पास बाइक मिली। पुलिस शव को मोर्चरी में ले गई। आसपास के लोगों के अनुसार उक्त युवक वहां करीब एक बजे वहां पहुंचा। बाइक किनारे खड़ी कर क्रॉसिंग के पास टहल रहा था। इसी दौरान ट्रेन आने पर उसके आगे कूद गया, जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई। करीब घंटे भर बाद मृत युवक की शिनाख्त तड़तड़ा मोहल्ला निवासी तीस वर्षीय अश्वनी कुमार सेठ उर्फ अंशु पुत्र अशोक कुमार सेठ के रूप में हुई। वह दो बच्चों का पिता था। पता चलते ही घर में कोहराम मच गया। शिनाख्त के बाद पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। मृत युवक शहर में पॉलिटेक्निक चौराहे पर सराफा की दुकान चलाता था। स्वजन के अनुसार तलाशी के दौरान उन्हें अंशु सेठ की जेब से सुसाइड नोट मिला, जिसमें उसने लिखा था कि संतोष गुप्ता उर्फ पप्पू और जगदीश कुमार प्रजापति ने उसे ऐसे जाल में फंसा दिया जिससे निकल नहीं पा रहा हूं। दोनों ने पहले बिना ब्याज के रुपए दिए, इसके बाद तीस फीसदी ब्याज पर रुपए दे दिए। दस लाख रुपए देने के बाद भी कहने पर ब्याज दर कम नहीं कर रहे थे। अब उसके पास कुछ नहीं बचा है और मजबूर होकर ऐसा कदम उठाना पड़ रहा है। पापा, माँ और पत्नी पूनम, मुझे माफ करना। वहीं जीआरपी थाना प्रभारी रमेश सिंह ऐसा कोई सुसाइड नोट मिलने से इनकार कर रहे हैं।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन की घंटी जरूर दबाइएगा।